आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Rh Factor के बारे में। Rh Factor जो कि आपके ब्लड ग्रुप में R H positive, R H negative जो होता है वो क्या चीज़ होती है, अ, उसका क्या इम्पोर्टेंस है, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली हम ये पढ़ेंगे कि प्रेगनेंसी में इसका क्या इम्पोर्टेंस होता है, क्योंकि इसकी वजह से कई बार महिलाओं के बिना किसी कारण के गर्भपात हो सकते हैं, कई बार जो बच्चे पैदा होते हैं वो मृत बच्चे पैदा होते हैं, या फिर डिलीवरी के बाद कई बार बच्चों की डेथ हो जाती है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है प्रेगनेंसी के लिए, और टाइम पे भी इंपॉर्टेंट होती है, लेकिन प्रेगनेंसी के समय इसका ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसके बारे में हम आज थोड़ा सा डिटेल में स्टडी करेंगे कि ये होता क्या है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं कि भाई पहली बात तो इसका आर एच नाम कैसे पड़ा, इसका नॉमेनक्लेचर क्या है। देखो, बात है 1940 की, सॉरी बात है 1940 की। 1940 में दो अलग-अलग साइंटिस्ट थे। एक तो काम कर रहे थे ऑस्ट्रेलिया में और दूसरे काम कर रहे थे अमेरिका में। ठीक है, आ, अमेरिका में जो काम करने वाले साइंटिस्ट थे उनका नाम था, आ, लैंड, आ, नहीं sorry Weiner, W E I N E R, Weiner, Alexander Wiener, ये अमेरिका में काम कर रहे थे। और ऑस्ट्रेलिया में काम करने वाले एक साइंटिस्ट थे, इनका नाम था Landsteiner, N I E R. ये दोनों साइंटिस्ट थे, एक्चुअली में साइंटिस्ट नहीं, ये एक डॉक्टर थे, फिजिशियन थे, बायोलॉजिस्ट थे, रिसर्चर थे, या जो भी कुछ कह सकते हैं क्या थे। अब ये दोनों साथ में काम कर रहे थे, एक टीम थी या अलग-अलग टीम थी, ये मुझे नहीं पता, आ, ऐसा कोई मैंने बुक में रेफरेंस नहीं पढ़ा। इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये ब्लड के ऊपर काफ़ी रिसर्च कर रहे थे कि इंसान का जो ब्लड ग्रुप होता है वो कैसे काम करता है, वो क्या होता है, ये सब वो देख रहे थे। इन्होंने एक चीज़ नोटिस करी कि इंसान के शरीर की जो आरबीसी होती हैं, रेड ब्लड सेल यानी कि लाल रक्त कणिकाएं, आरबीसी, इस आरबीसी के ऊपर कुछ अजीब सी प्रकार की संरचना होती है। इन्होंने नोटिस किया कि यार जो आरबीसी है इसके ऊपर कुछ अजीब सा ऐसा कुछ बना हुआ है ऊपर से, है ना, उसके छत पे, अंदर नहीं, अंदर तो सब कुछ नॉर्मल है, ऊपर ऐसा कुछ बना हुआ है। और ये सेम संरचना पाई जाती है एक विशेष प्रकार के बंदर में जिसको रेसस बोलते हैं, रेसस मंकी। तो इसी मंकी के आधार पर उसके दो आगे के इनिशियल लेकर इस चीज़ का नाम रखा गया Rh Factor. ठीक है, जिन व्यक्तियों में Rh Factor मिलता है वो हो जाते हैं आर एच पॉजिटिव, और जिनके अंदर की जो आरबीसी होती है उनके ऊपर ये विशेष जो संरचनाएं बनी थी वो संरचनाएं नहीं होती हैं, वो लोग हो जाते हैं आर एच नेगेटिव। ठीक है, ये है इसका नॉमेनक्लेचर, ये आपको स्टार्टिंग में समझना ज़रूरी है। ठीक है, अब इसको हटा देते हैं, इतना आपने पढ़ लिया। सॉरी, कैमरे का एंगल फिर से ख़राब हो गया।
वैसे तो मुझे यहाँ पे दो सीन को जोड़ना चाहिए था, पर कोई बात नहीं यार, चलता है। अब इसके हम इंसिडेंस के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि कितना ज़्यादा ये होता है। सबसे ज़्यादा होता है यूरोप में। यूरोप में आर एच निगेटिव लोगों की, सॉरी यूरोश कर दिया, यूरोप। यूरोप में आर एच नेगेटिव जो लोग होते हैं इनकी जनसंख्या का परसेंटेज बहुत ज़्यादा है, ऑलमोस्ट 15% जनसंख्या होती है, उनका जो ब्लड ग्रुप होता है वो आर एच नेगेटिव होता है। सेकंड होता है जापान, सॉरी जापान नहीं, सेकंड जापान नहीं है, जापान में स्पेशल चीज़ है कि यहाँ के लोगों में आर एच नेगेटिव का जो परसेंटेज है वो ज़ीरो परसेंट है, मतलब जापानियों में आर एच नेगेटिव नहीं होता। अब एक चीज़ है इंडिया की, ठीक है, भारत, भारत में ये जो परसेंटेज है आर एच नेगेटिव का वो होता है करीबन पाँच से लेके दस परसेंट, यानी कि भारत की जनसंख्या में तकरीबन पाँच से लेके दस परसेंट लोग ऐसे हो सकते हैं जिनका ब्लड ग्रुप है वो नेगेटिव हो। ये है इसका इंसिडेंस। थोड़ी सी और इसके बारे में डिटेल स्टडी करें तो इंसान के शरीर में जो क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है, जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो होते हैं twenty three plus X and Y. X and Y अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा है तो आपको पता है एक्स जो होता है वो होता है, एक्स और वाई सेक्स क्रोमोसोम है, एक्स जो होता है वो फीमेल्स के लिए होता है, वाई जो होता है वो मेल के लिए होता है। और ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम्स हैं जो कि हमारी बाकी सारी सेल्स बनाते हैं या बाकी सारी हमारी संरचनाएं बनाते हैं। तो इस ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम के पहले नंबर का जो क्रोमोसोम होता है उस पर इसका जीन पाया जाता है, ठीक है। क्रोमोसोम्स की संरचना कुछ ऐसी होती है, ये दो सांप जैसे ऐसे ऐसे, आप लोगों ने देखा होगा बीच बीच में ऐसे ऐसे जीन्स होते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा, ये टीवी पे काफ़ी ऐसा एड वेड में आ जाते हैं आजकल, ठीक है। तो इसकी संरचना में जो पहले नंबर का होता है, इसके अंदर भी ऐसे ऐसे करके और बहुत कुछ होता है, तो इसमें फर्स्ट नंबर के जीन पर ये होता है आर Rh Factor के लिए पहले नंबर का, ठीक। लेकिन ये कोई खास इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं है, ये तो मैंने आप लोगों को इंटेलिजेंसी पखाड़ने के लिए कि हाँ मैंने ये भी पढ़ा हुआ है इसलिए मैंने आप लोगों को बता दिया। शायद कभी किसी इसकी नॉलेज में या कभी कोई केबीसी के क्वेश्चन में आ जाए तो याद कर लो, क्या जाता है, ठीक है। ये इतना हो गया, इतनी रामायण जो आप लोगों ने इसके बारे में थोड़ा सा डीप नॉलेज पढ़ लिया। अब हम थोड़ा सा इसकी प्रैक्टिकल नॉलेज के बारे में बात करते हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए, या जो जिन लोगों का R H negative blood group है और जो प्रेग्नेंट है उनको थोड़ा सा जानना चाहिए। तो अब हम उसके बारे में बात करते हैं। अब भाई मान लो कोई महिला है जो कि आर एच नेगेटिव है, ठीक है, आर एच नेगेटिव। अब उसका जो हस्बैंड है, ये हो गई माँ, मदर, क्योंकि हमें महिला से कोई मतलब नहीं है, हम यहाँ बात कर रहे हैं प्रेगनेंसी के केस में, तो यहाँ हम लेंगे मदर को। मदर है वो है R H negative, R H negative, ठीक है। और उसका जो हस्बैंड है यानी कि जो फादर है वो है आर एच पॉजिटिव। अब आर एच कुछ भी हो सकता है, ये हो एग्जाम्पल के तौर पे ओ नेगेटिव हो सकता है, ए नेगेटिव हो सकता है, ए बी नेगेटिव हो सकते हैं, ठीक है, बी नेगेटिव हो सकता है, कुछ भी what ever, R H negative की हम यहाँ बात कर रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से फादर पॉजिटिव कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अभी हम इसकी तो बात ही नहीं कर रहे, ये तो मैंने आपको समझाने के लिए लिख दिया कि ये हो सकता है। हम यहाँ केवल आर एच की बात कर रहे हैं क्योंकि आर एच ही इंपॉर्टेंट रीजन होता है। अब जो आर एच नेगेटिव है, जो मैंने अभी आपको समझाया कि जो 23 प्लस एक्स वाई क्रोमोसोम होते हैं, तो वो जो क्रोमोसोम्स की जब आर एच नेगेटिव में हम स्टडी करेंगे तो वहाँ फीमेल्स में, क्योंकि 23 पेयर्स होते हैं, टोटल होते हैं 46, 23 जोड़े, ठीक है। सॉरी मैंने 23 लिखा था ना, 22 प्लस एक्स वाई आएगा, सॉरी है ना, लास्ट स्लाइड में लास्ट में लिखते समय 23 लिख दिया, उसके लिए sorry. 22 plus X and Y होता है क्रोमोसोम, ह्यूमंस का क्रोमोसोम, ठीक है। टोटल होते हैं 23 पेयर, 22 होते हैं जोड़े में और एक्स और वाई अलग से, ठीक है। तो हम क्या बात कर रहे थे, हाँ, जो फीमेल का आर Rh Factor है, अब मान लो जो आर एच नेगेटिव है उसके ये दोनों पेयर्स में आएंगे, तो मान लो यहाँ पर है उसका डी निगेटिव और दूसरे वाला जो अंडा बना या दूसरा उसका क्रोमोसोम है वो है डी, ये भी निगेटिव है, ये भी निगेटिव है, ये हम मदर की बात कर रहे हैं, ठीक है। फादर के साथ यहाँ पर दो केस हो सकते हैं, ठीक। आर एच पॉजिटिव है तो उसके दो अलग-अलग प्रकार के सैंपल बनते हैं, या तो हो सकते हैं उसके दोनों क्रोमोसोम्स पे डी डोमिनेंट हो, ठीक, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि एक डोमिनेंट हो और एक रेसेसिव हो। समझ में आ रहा है? ये दोनों आपके रेसेसिव वाले छोटे-छोटे जीन हैं, ये बड़े-बड़े वाले जीन हैं इसमें। अब अगर आपको ये चीज़ें नहीं पता हैं, ठीक है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, अगले वीडियो में मैं आपको फिर से पढ़ा दूंगी, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो, जब आप लोगों ने सेक्स किया, संबंध बनाया, सेक्स सुनते ही लोगों के मन में आ गया होगा वाह। देखो, अब आपने सेक्स किया, सेक्स करने के बाद आपका बच्चा बना, उस बच्चे में माता और पिता दोनों के गुण आते हैं, ठीक है। इसको थोड़ा सा कैमरे का एंगल और ऊपर करते हो, दोनों के गुण आते हैं। तो ये बात यहाँ पे बात हो रही है मदर की, इधर हो रही है बात फादर की, ठीक है, याद रखना ये डिवाइडर है बीच का, ठीक है। तो जब सेक्स करने के बाद बच्चे में संबंध बनेंगे तो ये डी और ये डी, फादर का ये वाला, यानी कि स्मॉल डी एंड बड़ा डी, जब ऐसा आएगा तो बच्चे का ब्लड ग्रुप होगा पॉजिटिव, अगर ये डी आया और ये वाला डी जुड़ा, डी एंड डी, तो भी होगा पॉजिटिव, ठीक है। उसके बाद ये ये डी एंड डी तो भी होगा पॉजिटिव, ये एंड ये डी एंड डी तो भी होगा पॉजिटिव। लास्ट में दूसरा पेन लेते हैं, कहाँ गया ब्लैक, रेड पेन कहाँ गया, रेड रेड रेड, हम्म लास्ट वाला ये स्मॉल का और ये कैपिटल का, ये पेन थोड़ा सा ख़राब है, दिख रहा है क्या, थोड़ा सा कलर चेंज तो है ही। ये डी एंड कैपिटल का डी, यहाँ पे भी बच्चे का ब्लड ग्रुप होगा पॉजिटिव। लास्ट वाला ऑप्शन बचता है ये डी एंड ये डी। अगर ये मिले, मदर का ये वाला डी मिला, फादर का भी स्मॉल वाला डी मिला, दोनों स्मॉल स्मॉल आए गए, तब बच्चे का ब्लड ग्रुप बनेगा नेगेटिव। इसीलिए इसका परसेंटेज इतना कम होता है, क्योंकि ज़्यादातर चांसेस में आर एच पॉजिटिव बनेगा। केवल इतने सारे कॉम्बिनेशन में से एक परसेंट चांस बनता है कि जो ब्लड ग्रुप है वो आर एच नेगेटिव बनेगा। ज़्यादा चांसेस ये हैं कि अगर मदर आर एच नेगेटिव है तो उसके पेट में होने वाला जो बच्चा है वो आर एच पॉजिटिव होगा। अब इससे भी क्या फ़र्क पड़ता है, आप लोग सोचोगे पेट में बच्चा है आर एच पॉजिटिव है, होने दो, क्या फ़र्क पड़ता है, है ना। तो उसको हम अभी समझते हैं। अगर मान लो जो मदर है वो होती है आर एच, ये लेंस धुंधला कैसे हो गया, हम्म, माँ है R H negative blood group की और उसके पेट में जो बच्चा पलता है वो होता है आर एच पॉजिटिव। ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि हमारे शरीर में जब भी, आप लोग इतना तो जानते होंगे कि जब भी गलत खून आ जाता है, मतलब किसी व्यक्ति का अगर कोई खून है और उसके विपरीत कोई खून है वो हम शरीर में दे दें गलती से, तो तुरंत ही बॉडी में रिएक्शन होते हैं और रिएक्शन होने के कारण ब्लड की सेल ख़त्म होना चालू हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ माँ है नेगेटिव, बच्चा है पॉजिटिव, जो फीटस है वो है पॉजिटिव। अब ईश्वर की बड़ी कृपा है हमारे ऊपर, है ना, इस पूरी चीज़ के ऊपर ईश्वर ने काफ़ी कृपा कर रखी है कि जो माँ और बच्चे का जो ब्लड है वो आपस में कभी भी मिलता नहीं है। मिलता क्यों नहीं है? क्योंकि बच्चेदानी के बाहर एक होता है प्लेसेंटल बैरियर, एक बैरियर होता है बड़ा प्यारा सा। ये जो बैरियर होता है प्लेसेंटल बैरियर, ये माँ और बच्चे के बीच का मिलन नहीं होने देता। यानी कि बच्चे की चीज़ों को बोलता है कि भाई तुम बच्चेदानी के अंदर रहो, माँ की जो चीज़ें होती है उसको बोलता है भाई तुम माँ अपने पास रखो, बच्चे के पास मत लेके जाओ। केवल जो न्यूट्रिशन वाली चीज़ें होती हैं, बहुत ही गिनी चुनी चीज़ें होती हैं जो इस प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस करके बच्चे तक पहुँचती हैं।
तो जनरली पहली बार जब माँ प्रेग्नेंट होती है और माँ अगर आर एच नेगेटिव है, बच्चा आर एच पॉजिटिव है, तो कोई दिक्कत नहीं आती, कोई खास प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि दोनों का ब्लड अलग-अलग है। लेकिन डिलीवरी के दौरान डिलीवरी के दौरान जो काफ़ी ज़्यादा ब्लड निकलता है, जो खून निकलता है, उस दौरान क्योंकि प्लेसेंटा भी अपनी जगह से टूट जाता है, तो कई बार बच्चे का जो ब्लड है वो माँ के ब्लड के साथ में मिक्स हो सकता है। समझ रहे हैं? डिलीवरी के दौरान जब डिलीवरी के दर्द आते हैं और प्लेसेंटा अपनी जगह से खिसकने लगता है, टूटने लगता है, उस दौरान कभी-कभी बच्चे का ब्लड माँ के ब्लड के साथ में मिक्स होने लगता है। अब जैसे ही जो माँ आर एच नेगेटिव है उसके ब्लड में एक बूंद भी I R H positive blood की, जो कि उसका खुद का बच्चा है, तो क्या होगा, उसका शरीर, माँ का शरीर एंटीबॉडी बनाने लगेगा। एंटीबॉडी क्या होती है? हमारे शरीर की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है, किसी भी बाहरी चीज़ को ख़त्म करने के लिए शरीर की जो शक्ति होती है उसको एंटीबॉडी कहा जाता है। तो माँ का शरीर, भले ही वो उसका खुद का बच्चा है, लेकिन शरीर के लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है ना। हमारी जो फिजियोलॉजी है उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, चाहे बच्चा हो चाहे बाहर से किसी और का खून आपने सिरिंज से दे रखा हो, किसी कंडीशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमारे शरीर के लिए बाहर की चीज़ है। तो जैसे ही आर एच पॉजिटिव की एक बूंद भी माँ के शरीर के अंदर गई तो माँ के शरीर में बनने लगती हैं एंटीबॉडी। ये एंटीबॉडी क्या करती हैं, जो एक बूंद से खून आपके शरीर के अंदर आया है उसको शरीर से ख़त्म कर देती है और फ्यूचर में दोबारा ऐसी कोई दिक्कत ना आए उसके लिए एंटीबॉडी बना के रख लेती हैं। अब एंटीबॉडी जो बनती है यहाँ दो प्रकार की होती हैं, आईजीजी एंड आईजीएम। ये दो एंटीबॉडी बन जाती हैं और ये एक बार अगर आपके शरीर में बन चुकी हैं तो ये लाइफ लॉन्ग आपके शरीर में रहेंगी। आप कभी भी ये नहीं कर सकते कि एंटीबॉडी ख़त्म हो जाए। अब दिक्कत क्या होती है, पहली बार तो चलो फर्स्ट प्रेगनेंसी में तो बॉडी को कुछ नहीं पता था, सब कुछ बढ़िया है, ठीक है। लेकिन जब आप अगली बार दोबारा प्रेग्नेंट हुए, और हम पिछले चार्ट में देख चुके हैं कि आठ बार ऐसे चांसेस होते हैं कि आठ में से सात बार जो बच्चा होगा वो आर एच पॉजिटिव ही होगा। कभी रेयरली ऐसा हो सकता है कि आर एच नेगेटिव बच्चा हो। तो जब सेकंड प्रेगनेंसी होती है, जब आप दूसरी बार माँ बनते हो, उस दौरान क्या होता है, आप तो हो आर एच नेगेटिव, आपका बच्चा है आर एच पॉजिटिव। इस दौरान जो पहले से आपके शरीर में दो एंटीबॉडी बनी हुई थी, इसमें से जो आई जी एम होती है, ये तो माँ है, याद रखने के लिए रख लेना, एम से माँ, तो ये तो बड़ी है, ये तो कुछ नहीं करती। लेकिन जो जी है, जी फॉर घुसपैठिया है ना, ये बहुत बेकार होता है। ये आपके इस प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस करके आपके बच्चे के शरीर के अंदर चला जाता है, ठीक है। आई जी जी एंटीबॉडी जो है ये प्लेसेंटल बैरियर पे जाएगा पहले, यहाँ से क्रॉस करने के बाद पहुँच जाएगा फीटस पे, बच्चा जो आपके पेट में बच्चा है। और यहाँ जाके ये क्या करेगा, बच्चे की आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर देगा, ख़त्म कर देगा। खुद माँ का शरीर उसके पेट में पलने वाले जो बच्चा है उसके खून को ख़त्म कर देता है। और जब बच्चे के अंदर की आरबीसी ख़त्म हो जाएगी, आरबीसी क्या करती है, शरीर में ऑक्सीजन ले जाने का काम करती है। सबको पता है आरबीसी ज़रूरी होती है ऑक्सीजन ले जाने के लिए, ठीक है। अब आरबीसी नहीं है तो ऑक्सीजन की सप्लाई ख़त्म, बच्चा चला जाएगा, जो पेट के अंदर का बच्चा है वो हो जाएगा हाइपोक्सिया में। यार स्पेलिंग का थोड़ा रखना, जब मैं पढ़ाती हूँ ना मेरी स्पेलिंग मिस्टेक बहुत होती है क्योंकि मेरा दिमाग तेज चलता है, हाथ धीमे चलता है। हम्म, तो ये हाइपोक्सिया हो जाएगा, यानी कि जो पेट के अंदर आपका बच्चा है उसके अंदर ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं हो रही है और इसी के कारण आपको अबॉर्शन हो सकता है। अगर आप उन महिलाओं में से हैं, आपका ब्लड ग्रुप आर एच नेगेटिव है और आपको सेकेंड प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है, आपको बार बार अबॉर्शन हो रहा है या फिर आपके जो बच्चे होते हैं वो पैदा होने के बाद ख़त्म हो जाते हैं, तो मे बी आपके साथ ये सब कुछ हो रहा हो। अब कई बार मान लो आपके अंदर जो एंटीबॉडी बनी है वो इतनी ज़्यादा स्ट्रांग ना हो, ठीक है, इसको हम मिटा देते हैं। मान लो आपके अंदर जो एंटीबॉडी बनी वो स्ट्रांग नहीं थी, तो वो क्या करेगी, पूरी आरबीसी को डिस्ट्रॉय नहीं करती, आरबीसी के कुछ पोर्शन को थोड़ी बहुत अमाउंट में डिस्ट्रॉय करती हैं। तो ऐसी कंडीशन में जो फीटस है उसको हो जाता है एनीमिया, और एनीमिया होने के कारण जब बच्चा पैदा होता है, डिलीवरी के दौरान जो दर्द आते हैं, जितने दर्द माँ को आते हैं उससे ज़्यादा दर्द बच्चे को महसूस होते हैं। तो डिलीवरी के दौरान जो दर्द आते हैं, दर्द को बच्चा सहन नहीं कर पाता और बच्चा डिलीवरी के दौरान मृत हो जाता है, जिसको कहा जाता है स्टिल बर्थ, यानी कि मृत बच्चे का जन्म होना। और यही वो सबसे बड़ी दिक्कत होती है जब डॉक्टर्स के यहाँ तोड़फोड़ हो जाती है, क्योंकि इस कंडीशन में बच्चे को अगर आप पहले देखोगे, आप डिलीवरी के दर्द आने से पहले अल्ट्रासाउंड कराओगे तो आपको लगेगा कि यार सारी चीज़ें नॉर्मल हैं, बच्चा सही था, पानी सही था, सब कुछ बढ़िया था, और डिलीवरी हुई और उसके बाद बच्चा ख़त्म हो गया या फिर बच्चा मरा हुआ पैदा हुआ, तो लोग सोचते हैं कि डॉक्टर्स ने कुछ नौटंकी कर ली। पर यार वो हर बार डॉक्टर की गलती नहीं होती। मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि डॉक्टर्स नहीं करते, कभी-कभी ऐसी दुर्घटनाएं कुछ होते भी हैं जो कि डॉक्टर्स के प्रोफेशन को बदनाम करते हैं, लेकिन कई बार ये रीज़न भी होता है कि बच्चा जो होता है, जो फीटस होता है, उसको सीवियर एनीमिया हो रखा होता है। एनीमिया के कारण वो डिलीवरी के दर्द को बर्दाश्त नहीं कर पाता, जिसकी वजह से उसकी मृत्यु हो जाती है।
अगर आपको ये गलतफहमी है कि डिलीवरी के दर्द केवल माँ को आते हैं तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है। डिलीवरी के दर्द जितने माँ को आते हैं उतने ही दर्द उस जरा से प्यारे से क्यूट से छोटे से बच्चे को भी सहन करने पड़ते हैं। और उस दर्द को सहन करने के लिए उसको चाहिए एनर्जी और ऑक्सीजन। दोनों चीज़ें अगर उसको नहीं मिल पाती हैं किसी भी कारण से तो बच्चे की मृत्यु हो सकती है। इसके बाद तीसरा एक और रीज़न होता है कि मान लो एनीमिया और भी कम है, हल्का एनीमिया है, तो कई बार बच्चे को डिलीवरी के बाद पीलिया हो जाता है, जॉन्डिस। इसको रोमैट रोमैटिक हीमोलाइटिक एनीमिया कहा जाता है। Rh Factor के कारण होने वाला हीमोलाइटिक जॉन्डिस, एनीमिया नहीं सॉरी, यानी कि Rh Factor के कारण जैसे ही बच्चा पैदा होता है उसको बच्चे को पैदा होने के बारह घंटे के अंदर से एकदम से तेज पीलिया हो जाता है और पीलिया के कारण मृत्यु हो जाती है। ठीक है, ये इतनी सारी Rh Factor इसीलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसको समझना। और ज़्यादातर लोग एक तो ब्लड ग्रुप को लेके इतना सीरियस नहीं होते और Rh Factor को लेके तो बिल्कुल नहीं होते। हमारे यहाँ ना शादी के समय कुंडलियाँ मिलाई जाती है और मुझे लगता है ये चीज़ मिलानी चाहिए। आर एच नेगेटिव पुरुष को हमेशा आर एच नेगेटिव महिला के साथ में शादी करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। वैसे मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ कि आप मेरे इस स्टेटमेंट को कोई कंट्रोवर्सी में ले लो, लेकिन ये बताएं ना चांसेस बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन वाले हो जाते हैं। अब अगले वीडियो में अगर ये इस वीडियो पे कुछ थोड़े बहुत लाइक वाइक आ गए और किसी महिला को या किसी को इंटरेस्ट आया तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका ट्रीटमेंट क्या होता है, इसका प्रोटोकॉल क्या होता है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। यदि ये पढ़ने में आप लोगों को मज़ा आया हो तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताइएगा, मुझे आप लोगों को पढ़ाने में बड़ा मज़ा आता है। Okay, bye bye, stay healthy and be happy, good bye.